जिन आजरीन यह आप देख रहे हैं ट्रेंड है और ट्रेंड का अप देखा कितना बड़ा सिक्रहा है यह इस से शोला से पहले उन्हें ने बताया कि इसमें कोई आफर चार रहा है 500 कौपन का मगर आप इस वकुत देख रहे हैं कि जब हम लास्ट में बिल बनाया तो यह कोई पिल्कुल मजा के मजाग जैसा है और जब बिल बनाया द्लास्ट में कोई किसी का कम यह कोपनी है अब युका कैसे ट्रेंड बड़ा स्केम चल रहा है यहां इसमें देखने की जूरत है देखे मागाम जो गुलमरग रोड पर पड़ता है जिस बाड़ गाम में यहां पर ट्रेंड़स कमपनी का एक माल यहां पर है मागाम में मागाम चोक में यहां पर इनकी स्कीम है बाई वन एंड गैट वन फ्री जब और लेते हैं उसके साथ में यह एक कोपन देते हैं जो कोई शापिंग करेंगा उसमें पंद्रा सो रुपया की शापिंग कर थे 500 रुपया इसको ये डिसक्काउंट करेंगे जब हम इनके पास चले गए कि हमने शापिंग की 3000 हमने ये कौप उनकी ख़ए और इनुने इंकार कि ये हम इसमें नहीं कर सकते हैं ये हम आपको लेस्स न उनको केने का मक्सद कया है? यह क्या लोगों को दोखा corporate के एक स्कीम है यह अपने आपको ट्रैंडिस कंप्ट needs company का यह इनको highlight करने के लिए है कि लोग यहां आएंगे फिर इनको यह poponहिं हम उसमें add करके लोगों को दोखा देने यह लोग बेख़पर है मगर हम लोग बेखाबर नहीं हैं जब हम यहां पर कल आए उन्होंने हमारे साथ दोखा किया मैं आपके वसातत से इस कंपनी के जो जो इनके M.D. साहब होंगे उनसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि कश्मीर में आप कमस कम यह दोखा मत चले मैं लोगों से बी गुजारिश करना चाहता हूँ खृदे से पहले इस पर पूरे सवाल कीजिए क्यों आप ये कोपनिस फिर एक्सेप्ट नहीं करते हैं अभी तक तो मैंने हमने उनके साथ राइबता नहीं क्या यह एक कस्टमर की बात नहीं है यह हजारों कस्टमर की बात है हम इन्शालला डिप्टी केमिशनर भडगाम एजडीपियो मागाम और जो हमारे A自 Ime साब बिरवकते हैं उनके साथ हम राड़ा करेंगे और उनकी नोटस में लाइंगे ताकि इस कमपनी का ये जो लोगों के साथ दोग़ाकरे हैं इस पर हम बात करेंगे और इन पर आक्शन करवाए गैं मा skincare की बाजम में किया जा रहा होगा जी आपका बहुत-बहुत शुक्रिया आपने मेरी नोट्स में यह लाया हां यहां पर ट्रेंट्स का एक स्टोर खुला हुआ है और आपकी वसासित वसासित से मुझे यह पता चलता है कि आई से उन्होंने कोई टोकन रखा है और जो क्या बूलते हैं 500 रोपीज जो है वो इसमें मुलाब बिल में वो मैनस नहीं कर रहे है जब सेकंड टाइम यह क्या बूलते हैं कोई परशेजिंग करने के लिए आता है और उस लिमिट से उपर मुलाब कोई परशेज करता है हम इसमें देखेंगे कानूनी नवियत क्यों है मैं ऐसे चो साब को भी इसमें कहूंगा और खुद भी इन्शालला मैं इसमें वेरिफाई करूंगा किस हद तक यह सच है और उसके बैद जो भी कानूनी कारवाई होगी वो आमल में लाई जाएगी